Bharat TV की इस खास पेशकश सौ दरख्वास्त की घड़ी में मैं Rizwan Khan आप सभी का इस्तकबाल करता हूं। आज आपको लेकर चलते हैं राजस्थान की ओर। कांमा विधानसभा में आए दिन इस तरीके की घटनाएं हो रही हैं जिसकी वजह से लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। कभी फेक पुलिस आती है और लोगों पर अत्याचार करना शुरू कर देती है। ऐसी ही कुछ तस्वीरें लगातार पिछले कई दिनों से आ रही हैं जिनमें साफ-साफ देखा जा सकता है कि कुछ लोग पुलिस प्रशासन के लोगों को पकड़ते हैं, उन्हें बुरी तरीके से मारते हैं और उसके बाद कांमा पुलिस को हैंडओवर कर देते हैं, यानी कि उन्हें उनको थमा देते हैं। इस बीच चर्चाएं जोरों पर हो जाती हैं। इससे पहले जो मामला सामने आता है वो आता है खेड़ी नानूका गांव से, जहां पर रात के समय में अचानक से पुलिस का भेष बदलकर कुछ लोग वहां पर आते हैं और एक लड़के को पकड़ने की कोशिश करते हैं। जब उनकी ये कामयाब नहीं हो पाते हैं तो लड़के में गोली मार देते हैं, जिसे आनन फानन में भर्ती कराया जाता है भरतपुर में, लेकिन इलाज के दौरान उनकी मृत्यु हो जाती है, जिसको लेकर के पूरे गांव में रोष फैल जाता है। सारे लोग सड़कों पर आ जाते हैं और लगातार धरने की बातें करने लगते हैं। सिर्फ और सिर्फ एक ही सवाल था प्रशासन से कि आखिरकार कौन थे वो लोग जिन्होंने एक मासूम की जान ले ली, कौन थे वो लोग जो इस तरीके से रात में भेष बदल कर आते हैं और लोगों को उठाने की कोशिश करते हैं। इस पर नेताओं की चुप्पी आ, क्या दर्शाती है? लगातार जितने भी नेता थे वो चुप्पी साधे हुए थे, किसी का एक भी बयान नहीं आया और ना ही किसी ने आगे आकर ये जानने की कोशिश की कि आखिरकार हमारे इलाके में ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है। ये भी अपने आप में एक बड़ा सवाल है, क्योंकि ये वो नेता है जिनको हम लोग चुनते हैं, चुन करके उन्हें सत्ता तक पहुंचाने का काम करते हैं और उनसे उम्मीद होती है कि अगर कोई परेशानी होगी, कोई किसी तरीके की दिक्कत होगी तो यही वो नेता होंगे जो हमारे साथ कांधे से कांधे मिलाकर खड़े होंगे। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। सब कुछ सभी लोगों के आंखों के सामने होता है, नेताओं के सामने होता है, लेकिन नेता लगातार चुप्पी साधे हुए रहते हैं। वो लोग चुनाव में बिजी रहते हैं, उन्हें सिर्फ और सिर्फ अपनी कुर्सी दिखती है, अपना सत्ता दिखता है। लेकिन अब सवाल ये है कि क्या वास्तव में नेताओं की चुप्पी साधे रखना क्या दर्शाता है, या फिर जो पीड़ित परिवार है जो लगातार न्याय के लिए दर दर भटक रहा है, जिनकी डेड बॉडी चार दिन तक नहीं आती, हालांकि पांचवें दिन वो अपनी उस डेड बॉडी को लेकर आते हैं, दफनाने की कोशिश करते हैं, करे भी तो क्या करे, बेचारे मजबूर थे, डेड बॉडी गल जाती, सड़ जाती, लेकिन इस बात से नेताओं को कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, चाहे जनता के साथ कुछ भी क्यों ना हो जाए। अब ऐसे में आप लोग क्या सोचते हैं और इस तरीके का बर्ताव नेताओं का क्या दर्शाता है, इस पर आपकी प्रतिक्रिया क्या होती है, ये जानना बेहद ज़रूरी है। ऐसे में आपको करना सिर्फ इतना है कि आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में रखिएगा। इसके अलावा हमारा जो फ़ोन नंबर है वो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, इस पर आप कॉल करके अपनी प्रतिक्रिया रख सकते हैं। और हमारी कोशिश ये रहेगी कि आपकी उन प्रतिक्रियाओं को लोगों के साथ, नेताओं के साथ और प्रशासन के लोगों के साथ में साझा किया जाए। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर होगी मुलाकात एक नए प्रोग्राम के साथ, एक नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए आप बने रहिए सिर्फ और सिर्फ Bharat Tv के साथ।